आमतौर पर लोग घर में छिपकली देखते ही तुरंत उसे भगाने लगते हैं, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि घर में छिपकली शुभ मानी गई है। छिपकली को शास्त्रों में देवी लक्ष्मी का रूप माना गया है, इसलिए छिपकली का घर में दिखना शुभ संकेत की ओर इशारा करता है। खासतौर पर अगर आपको घर के मंदिर में छिपकली नजर आए तो यह और भी सौभाग्य की बात होती है, क्योंकि इससे आपको चमत्कारी फल मिलने वाले होते हैं। मान्यता के अनुसार आमतौर पर देखा गया है कि छिपकली को लोग बहुत अच्छा जंतु नहीं मानते हैं, इसलिए उसे भगाने के उपाय भी ढूंढने लगते हैं। लेकिन यहाँ हम आपको बता दें कि अचानक छिपकली का नजर आना बेहद शुभ माना जाता है। अगर छिपकली किचन या घर के मंदिर में नजर आए तो यह और भी शुभ माना गया है। दोस्तों, अगर आपको मंदिर में हर रोज छिपकली नजर आ रही है तो इसका अर्थ यही है कि आपको जल्द ही कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। अगर आपको काली छिपकली नजर आती है तो इसे अलक्ष्मी का संकेत माना गया है। अलक्ष्मी दोस्तों देवी लक्ष्मी की बहन हैं और इनके आगमन से जीवन में आर्थिक हानि होती है। तो आइए दोस्तों, इस जानने की कोशिश करते हैं कि छिपकली का दिखना कब शुभ होता है। दोस्तों, अगर आपको शुक्रवार के दिन अचानक से घर के मंदिर में छिपकली दिख जाए तो इसे शुभ माना जाता है। वहीं अगर मंदिर में मरी हुई छिपकली दिखे तो यह अशुभ संकेत होता है। अगर आपको सुबह सुबह ही छिपकली नजर आए तो यह उन्नति का और लाभ का प्रतीक माना गया है। वहीं दोस्तों, अगर आपको मंदिर में छिपकली दिखे तो यह भी कुछ संकेतों की ओर इशारा करता है। दोस्तों, अगर आपको घर के मंदिर के फर्श में चलती हुई छिपकली नजर आए तो इसका अर्थ होता है कि आपको जल्द ही आर्थिक लाभ होने वाला है। वहीं दोस्तों, अगर मंदिर की फर्श में मरी हुई छिपकली दिखाई दे तो यह संकेत होता है कि आपको आर्थिक नुकसान होने वाला है। वहीं अगर दोस्तों पूजा करने के दौरान छिपकली आपके ऊपर चढ़ जाए या शरीर पर छिपकली गिर जाए तो माना जाता है कि बहुत जल्द ही आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि दिवाली पर अगर आपको छिपकली दिखती है तो यह किस ओर इशारा करता है। दोस्तों, दिवाली या किसी अन्य बड़े पर्व पर अचानक से घर के मंदिर में छिपकली नजर आए तो इसे शुभ माना गया है। दिवाली का पर्व देवी लक्ष्मी को समर्पित होता है और इस दिन अगर आपको उनके प्रतीक के रूप में छिपकली नजर आ जाए तो यह अति शुभ कहलाया जाता है। वहीं अगर दोस्तों कटी हुई छिपकली या जख्मी छिपकली घर में नजर आए तो यह अशुभ संकेत हो सकता है। इससे घर में कलह और कलेश बढ़ता है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि छिपकली हमारे शरीर पर गिर जाती है। ऐसे में दोस्तों छिपकली का अलग-अलग अंगों पर गिरना भी कई बातों की ओर इशारा करता है। जैसे कि दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार छिपकली का शरीर के अंगों पर गिरना हर बार अशुभ नहीं होता। शरीर के कुछ अंगों पर छिपकली का गिरना शुभ भी माना गया है। तो आइए एक एक करके दोस्तों हम इन अंगों के बारे में बात करते हैं।
दोस्तों, गर्दन पर अगर छिपकली गिरती है तो इसे शुभ माना गया है। ज्योतिष के अनुसार ऐसा होने पर शत्रु पर विजय होती है। छिपकली का नाक पर गिरना शुभ माना गया है और ऐसा कहा गया है कि यह आपके भाग्योदय का संकेत है। छिपकली दोस्तों अगर आपके दाएं हाथ पर गिरती है तो धन लाभ होता है और बाएं हाथ पर गिरने से धन की हानि होती है। छिपकली के दाएं हाथ की कलाई पर गिरने से धन की हानि, जबकि बाएं हाथ की कलाई पर गिरने से बदनामी का डर बना रहता है। महिला या पुरुष किसी के भी माथे पर छिपकली गिरने को बेहद शुभ माना गया है। यह धन प्राप्ति के यह धन प्राप्ति के संकेत होते हैं। अगर पीठ पर दोस्तों छिपकली गिरती है तो ये बेहद अशुभ कहा गया है, क्योंकि ये व्यक्ति को मानसिक रूप से परेशान कर सकता है। बालों में छिपकली का गिरना अशुभ होता है। आकस्मिक मृत्यु होने की ओर दोस्तों यह इशारा करता है। इसमें दुर्घटना होने की संभावना भी बनी रहती है। पुरुष की दाढ़ी पर दोस्तों छिपकली का गिरना अशुभ माना गया है। यह आर्थिक नुकसान देने का संकेत होता है। वहीं दोस्तों ज्योतिष के अनुसार कान पर छिपकली का गिरना शुभ होता है। अगर दाएं कान पर छिपकली गिरती है तो धन की प्राप्ति होती है और बाएं कान पर गिरने से आयु बढ़ती है। और अंत में ज्योतिष के अनुसार दोस्तों दाएं पैर पर छिपकली गिरने से यात्रा का संयोग बनता है, तो वहीं बाएं पैर पर गिरने से धन की हानि होती है। तो दोस्तों ये थी छिपकली और वास्तुशास्त्र से जुड़ी कुछ रोचक बातें। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो इंटरेस्टिंग लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल के साथ ऐसी ही और भी वीडियोस देखने के लिए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।